काघज में लक्षमी रहती है जो तिजोरी की कैद में छुकती है काघज पे खबरी आती है देश को ब्रश्टा चार और काले धन रुपी दिमक से मुक्त कराने के लिए एक और सक्त कदम उठाना जरूरी हो गया है आज मध्यरात्री यानी आठ नवंबर 2016 की रात्री को बारा बज़े से वर्तमान में जारी पान सो रुपए और एक हजार रुपए के करंसी नौट लीगल टैंडर नहीं रहेंगे फिर कागस नहीं बस रद्दी रह जाती है जब कागस की कीमत बदलती है तब देश की किस्मत बदलती है होसला रखो यारो माना की कागस अब सच में काला है पर कागस को राख करने वालो आगे नया उजाला है कि इदर पत्राव करना है तो वो तो बंद हो गया है पैसे पास्टो है नहीं हजार है नहीं तो आप दोगे के कहा है पैसे और जो सिमापार से प्रिंट होके आते थे वो तो हमारी करंसी में और मुस्ट थर्टी परसंट फेक नोट में तब वो चले गए हमारे आम आजमी होने के नाते हमको शायद 10-15-20-25 दिन अगर जो दिक्कत होकी है आपको सहनी चाहिए तो कि देश के सामने वो दिक्कत होगी है अगर हमारे देश को सुधार की तरफ लाना है तो थोड़ी तकलीफे हम आम जनता को और हम लोगों को भी सहनी पड़ेंगी लिकिन आप आगी की तरफ अगर देखेंगे तो सुधार ही होगा आप जिस तरीका से देख रहे हैं, वीडियो को लोग जो पोस्ट कर रहे हैं, जो लोग करनसीयां जला रहे हैं वह सब फ brace नोट से हैं वह सब जाली नोट से हैं तो आप समझे के हमारी एकनोमी कैसे सफर कर रही है और यह जहां पर मैं तो लोगों को बोलती हूं, आप लोग यूएस एंबसी की वीजा लेने जाते हो, तो तीन दिन लाइन में खड़े होते हो, वो आपके लिए ठीक है, लेकिन आप अपने देश की सुधार के लिए थोड़ी दो दिन, तीन दिन की तकलीफे नहीं सह सकते हो तो आप फूचर की सोचे है, and I think it's a great move. Prime Minister Modi ji ने गदम होटाया ह। थाँ है, थे जहाँ लगता है, यह जिदने भी जो जविधे ऑचा लगता है। इसी तरह जो जामाखुरी लोग बलेक मानी रखते हैं, इसके हैं सबसे यह बहुत अच्छा कादम है I think it's, for me, it's the greatest move that I've seen in the history of Indian politics, by far, hands down, I've been so impressed by it, it's unbelievable what's happened करते हैं